वैष्णोवी हेल्दी फ़ूड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फटी एड़ियों के लिए एक घरेलू उपाय बताऊँगी और बनाकर दिखाऊँगी, जो आप सब बहुत आसानी से बना लेंगे। जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती है, सभी की एड़ियों में प्रॉब्लम होने लगता है, सभी की एड़ियाँ फट जाती हैं। हम तो अपने चेहरे का ध्यान देते हैं, इस पर कई तरह के क्रीम लगाते हैं। ठंडियों में ऐसी क्रीम आती हैं जो हम अपने फेस पर लगाते हैं और हाथों का भी ध्यान दे लेते हैं, लेकिन पैरों का बहुत कम ध्यान दे पाते हैं। और सर्दियों में तो एड़ियाँ फट जाती हैं। आप इसका इलाज अपने घर पे बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसमें जो सामान लगेगा आपके घर पे आसानी से मिल जाएगा। इस रेमेडी को आप बहुत आसानी से तैयार कर लेंगे। और इसको जब आप इस्तेमाल करें, अपने पैरों में लगाएँ, तो उसके पहले आप अपने पैर को बहुत अच्छी तरह से साफ़ कर लें। हल्के गुनगुने पानी से इसे साफ़ करें और 10-5 मिनट गुनगुने पानी में भिगा कर रखेंगे, बहुत अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। जो रूखी सूखी स्किन होती है वो निकल जाता है, उसे निकाल कर लगाएँ। और इसको लगाने के बाद आप धूल मिट्टी ज़्यादा ना लगाएँ पैरों में, जैसे नंगे पैर बाहर निकल जाए, आप जूती या जुराब पहन कर निकलें। और इसको आप 2-3 दिन इस्तेमाल करेंगे तभी इसका फ़ायदा आपको नज़र आने लगेगा। तो बिना देर किए चलती हूँ किचन में, इस रेमेडी को मैं तैयार कर लेती हूँ।
इसको बनाने के लिए पहले एक बर्तन ले लेंगे, छोटा बर्तन लें क्योंकि थोड़ा ही बनाना है। और इसमें मैं सरसों का तेल डालूँगी पचास एम एल। आप ज़्यादा बनाना चाहें तो ज़्यादा ले लें। तो मैं ये एक छोटी सी कटोरी ली हूँ, इसी से दो कटोरी डालूँगी। ये कटोरी पच्चीस एम एल की है। कोई भी बर्तन मेजरिंग के लिए आप ले लें, उसी से ले लें सामान सब। और सेम कटोरी से मैं नारियल का तेल डालूँगी। ऐसे कलछिल हो आप उससे भी नाप कर ले सकते हैं सारा सामान। तो ये नारियल का तेल सेम कटोरी से डाल रही हूँ मैं। सरसों का तेल का आधा डाल रही हूँ नारियल का तेल। मिला ले रही हूँ अच्छी तरीके से। इसमें हम एलोवेरा जेल इतने ही मात्रा में डालेंगे। एलोवेरा जेल में काफ़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। इसे लगाने से स्किन पर चमक बरकरार रहती है और स्किन पर मौजूद महीन रेखाएँ हटती हैं। तो मैं इसे जेल ही निकाल लूँगी। पहले कटीला हिस्सा निकाल कर चाकू से इस तरह से बारीक बारीक करके निकाल लेंगे। आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं। इस तरह से निकाल लें।
मैं निकाल कर पहले से रख दी हूँ, ये भी मैं पच्चीस एम एल ही ली हूँ। एक कटोरी भर के सेम कटोरी से इसे भी डाल दे रही हूँ। पहले सभी सामान डालकर अच्छे तरीके से मिला लें, तब इसे गैस पे रखना है, क्योंकि इसे पकाना नहीं है, सिर्फ मिलाना है। एलोवेरा जेल आप चाहें तो अपने स्किन पर लगा सकते हैं, फेस पर लगा सकते हैं, इस तेल को नहीं, इसे तो मैं एड़ियों के लिए बना रही हूँ। मैं एलोवेरा जेल की बात कर रही हूँ। इसका जूस भी लोग पीते हैं एलोवेरा जेल के। जब अच्छी तरह से मिल जाए तो इसमें मैं ये जो मोमबत्ती है इसको क्रश करके यहाँ रख ली हूँ। आप चाकू से इस तरीके से छोटा-छोटा टुकड़ा कर लें, टुकड़ा करके डाल दें। मैं दो मोमबत्ती को इस तरह से एकदम बारीक कर ली हूँ सेम कटोरी से। इसको भी मैं इसी तेल में डालकर मिला दूँगी। अभी गैस पे न रखें, सारा सामान डाल लें तब मिलाएं, उसके बाद ही गैस पर रखें, क्योंकि इसमें मोमबत्ती डाली हूँ और तेल वगैरह है। कपूर भी डालेंगे। ये कपूर ली हूँ मैं पाँच ग्राम, पाँच ग्राम कपूर को मैं पाउडर कर ली हूँ। इस तरह से कपूर आती है जो पूजा में यूज करते हैं हम, वही कपूर। इसको पाउडर करके डालें, लेकिन इसको अभी नहीं डालेंगे। इसको हल्का सा गुनगुना कर लेंगे तेल को, तब डालेंगे। तो मैं गैस पर रखकर इसे मेल्ट कर लूँगी। गैस बिल्कुल लो फ्लेम पर रखें, इस बात का आप ध्यान दें। मैं आगे भी बताऊंगी कि इस बात का ध्यान दें। गैस को तेज़ ना करें, क्योंकि इसमें मोम है और हम कपूर भी डाल देंगे, ये सब जल जाता है, बहुत जल्दी जलेगा। इसलिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके पकाएं। गर्म होते ही इसमें जो मोमबत्ती डाले हैं मोम, ये पिघल जाती है घी की तरह, इसलिए पकाना नहीं है। हल्का चलाते जाएं। अब मैं ये कपूर डाल दे रही हूँ एक चम्मच। बस मिलाते जाएं, धीरे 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 ऐसे मिलाते जाएं। अपने आप सब गल के तैयार हो रहा है। इसे पकाएंगे नहीं, बिल्कुल नहीं पकाना, इस बात का आप ध्यान देना। देखें थोड़ा थोड़ा अभी मोम रह गया है, इसे भी मेल्ट होने देंगे। अब मेल्ट हो चुका है। बस एक डेढ़ मिनट इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे, एक से डेढ़ मिनट, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। इस बात का आप बिल्कुल ध्यान देना, मैं कई बार बोली हूँ, नहीं तो ये जल जाता है, बिल्कुल जलने लगता है। जैसे हम कपूर जलाते हैं ना, उसी तरह से जलने लगता है। बस अब ये तैयार हो चुका है, इसको हम गैस से हटा लेंगे। देखें इस तरीके से होना चाहिए।
इसे ठंडा करेंगे। जैसे जैसे ये ठंडा होगा जम जाएगा क्रीम की तरह, जैसे क्रीम होती है। ये देखें, पहले साइड से जमता है, बर्तन साइड में ठंडा होने लगता है तो जम जाता है। हल्का सा मिला लें ऐसे चम्मच से, जब जमने लगे तभी इसे मिला लें। ठंडियों में बहुत जल्दी जम जाता है ना। जब अच्छे तरीके से ये मिल जाए तो इसे किसी चौड़े मुंह के बर्तन में रखें। पतले बर्तन में रखेंगे, जिसका मुंह पतला होगा तो निकालने में दिक्कत होगी, ये जम जाता है ना, इसलिए हल्का गर्म रहे तभी रख दें, नहीं तो जम जाएगा। बहुत बढ़िया होता है एड़ियों के लिए, बहुत फ़ायदेमंद है। इसे आप ज़रूर यूज करें और बनाना भी आसान है। इस तरीके से आप लगाएं। इसको लगाने का तरीका यही है कि जब इसे लगाएं आप, उसके पहले गर्म पानी से अपने पैर को साफ़ कर लें, ताकि जो डेड स्किन है वो निकल जाए। गर्म पानी में 15-20 मिनट पैर को भिगा कर रखें और उसमें थोड़ा सा साबुन या शैम्पू डाल लें। सारा जो रूखी सूखी स्किन है निकाल दें। आप तौलिया से ऐसे पोंछ दें पैर को अच्छी तरह से। कोई टॉवेल लें, उससे ऐसे आप पैर को रगड़ेंगे तो साफ़ हो जाएगा बिल्कुल। गर्म पानी से जल्दी साफ़ होता है। उसके बाद ऐसे लें इसको, पाँच मिनट तक अपने एड़ियों पर ऐसे लगाएं। धीरे धीरे जहाँ दरार फटी है मोटी मोटी वहाँ भी लगाएं। तीन दिन में सब भर के एकदम चिकनी हो जाती है एड़ियाँ। ऐसे धीरे धीरे लगाएं, बहुत फ़ायदा करता है। इसको लगाने के बाद आप मोज़ा पहन लें, या तो बाहर निकल रहे हों तो जूते पहन लें, क्योंकि देखिए कितना चिकना है। तो जब आप धूल मिट्टी में जाएंगे तो फिर से चिपक जाएगा। जो एड़ियों में दरार फटी है ना, उसी में सारी धूल मिट्टी भर जाएगा। देखो बहुत चिकना है ये। इस तरीके से आप लगाएंगे ना बिल्कुल सही होगा। बनाएं, बहुत अच्छा है ये, कोई दिक्कत नहीं होती है बनाने में। शाम को लगा लें, फिर सुबह जब नहा धोकर आप खाली होते हैं पैर साफ करके तब लगा लें, आपको बहुत फ़ायदा नज़र आएगा। एक बार ज़रूर यूज करें, लेकिन एड़ी और पैर अच्छी तरह साफ करके यूज करें, धूल मिट्टी बिल्कुल ना लगी हो।
तो है ना कितना आसान इसको बनाना। आपके और हमारे घर में ये सामान हमेशा उपलब्ध रहता है, बहुत आसानी से बन जाता है। आप इसको इस्तेमाल करें, आपको बहुत फ़ायदा महसूस होगा। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। और लाइक करना ना भूलें प्लीज़। यदि हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हों, मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, मेरे चैनल को बगैर सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो मिलती हूँ अगले ऐसी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।